दोस्तों को मेरा सलाम पहुँचे। मैं हूँ वाहिद नसीम, आप देख रहे हैं फोर्थ व्यू। आज हम बात करेंगे जियोपॉलिटिक्स, भू राजनीति, यानी दुनिया के यानी थर्ड वर्ल्ड वॉर के पार्ट टू की। पार्ट टू या प्लान बी, दोनों में से आप कुछ भी कह सकते हैं। हाँ, बात थोड़ी एक कदम आगे बढ़ गई है। जो बाइडेन इजराइल पहुँचे हैं, इजराइल उनकी मीटिंग अधिकारियों से हो चुकी है। आगे क्या बातचीत हो सकती है हम उस पर बात करेंगे। यहाँ से सऊदी अरब रवाना होंगे जो बाइडेन, वहाँ जाकर क्या बात करेंगे, ये किस खेल को लेकर यहाँ आए हैं और अब क्या नया खेल खाड़ी के देशों में होने वाला है, इस पर चर्चा करेंगे। मगर एक चीज़ आपको काउंटर जवाब में आपको पता होगा कि व्लादिमीर पुतिन और रजब तैयब एर्दोगान पहुँचने वाले हैं तेहरान मंगलवार को, यानी बाइडेन यहाँ से रवाना होंगे और रजब तैयब एर्दोगान और व्लादिमीर पुतिन यहाँ पहुँचेंगे, जो कि उनकी पहले से तय एक मीटिंग है, जो बाइडेन की भी पहले से तय एक मीटिंग है। यानी पूरा फोकस अब जो थर्ड वर्ल्ड वॉर के एक दुनिया को और इसमें शामिल करने का जो कि चल रहा है। देखिए, एक बात मैं आपको बता दूं कि डोनेस्क को जिस तरीके से आज मान्यता दे दी है नॉर्थ कोरिया ने, कल शायद मैंने कहा था कि शायद इंतज़ार कर रहा है रशिया के डोनेस्क को नॉर्थ कोरिया कब अप्रूवल देगा, कब मान्यता देगा, तो वो आज दे दी गई है। और इसके बाद भी कई देशों का मैंने नाम लिया था कि एक के बाद एक डोनेस्क को वो मान्यता देते चले जाएंगे और इस तरह से वो एक अलग देश के तौर पर इस्टेब्लिश हो जाएगा जो पूरी तरह से रशिया के कंट्रोल में है। अब कुछ नए तरह के हथियार हम बात करेंगे, बिल्कुल सऊदी अरब बाइडन यात्रा, उनका गेम, मोहम्मद बिन सलमान क्या करने वाले हैं, ईरान क्या करेगा, रजब तैयब एर्दोगान के इंटरेस्ट क्या हैं और पुतिन क्यों आ रहे हैं, इन सब पर हम बात करेंगे। पहले मैं आपको थोड़ी सी एक खबर अपडेट करता चलूँ कि जिस तरीके की एक नई मिसाइल जो भेजी है अमेरिका ने, वो एस फोर हंड्रेड को चकमा देने में काम, कामयाब रही और जिससे रूस की एक पोस्ट को उड़ा दिया गया और यहाँ पर रशिया के हथियारों का या उस पोस्ट का काफ़ी नुकसान हुआ। मगर बदले में आज रशिया ने जहाँ पर ये स्टोर की गई थी, इन तमाम इनके स्टॉक को, स्टोर को उड़ा दिया है और भारी हमला करके नस्तो नाबूद कर दिया है बाकी के हथियारों को भी। अभी जो जिस तरह से जो रक्षा मंत्री हैं यूक्रेन के, उनका बयान आया है, वो कह रहे हैं कि हमें अब हथियारों की कमी हो रही है और भारी जान का नुकसान हुआ है यूक्रेन के फौजियों का, ये कबूलनामा भी आ चुका है। एक तरफ ये है, दूसरी तरफ ये है कि ये खदशा जाहिर किया जाने लगा है या चर्चा शुरू हो चुकी है यूरोपियन यूनियन में कि हम हथियारों को अब बहुत ज़्यादा सप्लाई नहीं देंगे यूक्रेन को, उसमें कटौती करेंगे, क्योंकि ये हथियार अराजक तत्वों के हाथ लगने के या अंडर वर्ल्ड के हाथ लगने की संभावना है, यानी अपनी जान या अपना मुंह छुपाने की कोशिश करने शुरू हो चुके हैं, जो कि मैं आपको पहले ही बता चुका हूं कि बहुत जल्दी यूक्रेन का साथ छोड़ देंगे और साथ खड़े होने का नौटंकी करते रहेंगे। कितनी देर स्टैंड कर पाएगा यूक्रेन, ये देखना पड़ेगा। तो कुल मिला के अपने हथियारों को बचाने के लिए, क्योंकि यहाँ से जो भी हथियार गए उनको ब्लैक होल बना दिया रशिया ने, और जितने हथियार अपनी रणनीति के तहत वो अंदर आने देता है और अंदर आने के बाद उन पर हमला किया जाता है और उनके डिपो को उड़ा दिया जाता है। तो कुल मिला के पश्चिमी और अमेरिका के जो हथियार हैं वो वहाँ पहुँचने दिए जाते हैं, उसके बाद उड़ा दिए जाते हैं। ये एक तरह से तबाही है कि अपने पैसा भी खर्च किया जा रहा है, यूक्रेन पर कर्ज का बोझ भी बढ़ रहा है और पश्चिमी हथियारों की बेइज्जती भी हो रही है, उनकी जलालत भी हो रही है, नस्तो नाबूद किया जा रहा है, तिल तिल करके बेइज्जत करके रशिया जो है उनको हरा रहा है। ये एक एग्जैक्ट पोजीशन है। बाकी तो अफसाने आप वो शोर मचाते हुए कोई ऊपर जाता है कोई नीचे जाता है और ड्रामे आप देख रहे हैं, उनका कोई मतलब नहीं होता। जो हकायक है, जो खबरें हैं, मैं आपको दे रहा हूँ। ये जो मिसाइल एस फोर हंड्रेड को चकमा दी है, आप याद रखिएगा कि स्टील्थ को डिटेक्ट करने वाली S five hundred five generation killer already Russia के पास मौजूद है और कई ऐसे वेपन अभी सामने आना बाकी है, क्योंकि अमेरिका अपने बाज़ार को गर्म करने के लिए इस वक्त जो खाड़ी के देश हैं, इवन सऊदीया को भी रिझाने के लिए जिस तरह की कोशिश की जाएगी, उसमें किसी नए हथियार को यूक्रेन के बहाने टेस्ट कर सकता है इस लैब में, जहां पर वो खाड़ी में दोबारा से अपनी कनेक्टिविटी बनाने की कोशिश करे। याद रखिएगा कि ये मोहम्मद बिन सलमान से मिलने जा रहे हैं, उसी मोहम्मद बिन सलमान से जिसने बाइडन का फ़ोन नहीं उठाया था। इनकी लोगों का ये मानना है कि ये तेल की जो पूर्ति है उसे बढ़ाने की रिक्वेस्ट करने के लिए जा रहे हैं। आ, मैं ऐसा नहीं मानता हूँ, क्योंकि एक तरफ ये इजराइल में जाकर बात कर रहे हैं, दूसरी तरफ आपको दोस्तों बता दूं कि चीन के उप प्रधानमंत्री से बात हुई है उसके समकक्ष के अमेरिकन्स के साथ में, जिनमें ये रशिया से मंगाए जाने वाले तेल पर एक कैप सिस्टम बनाने की रिक्वेस्ट अमेरिका कर रहा है। यानी यहाँ पर वो चाइना के साथ डायरेक्ट लड़ाने की, लड़ने की, पाबंदियाँ लगाने की या कोई बहुत ज़्यादा आर पार दिखाने की कोशिश नहीं कर रहा है, बल्कि एक कैप लगाने की कि आप रूस से तेल ले रहे हैं मगर उसका एक कैपिंग सिस्टम कर लीजिए ताकि आप इतना मंगाएं इतना और दूसरों को भी अर्थव्यवस्थाओं को चलने दें। ये सब गेम जो है वो चल रहा है। मीडिया में आप सिर्फ वो पार्ट सुन पाते हैं, मीडिया में सिर्फ आप वो बातें सुन पाते हैं जो चर्चा के लायक नहीं होती, और जो चर्चा के लायक नहीं होती वो उबाल लाने के लायक होती है, खून गर्म करने के लायक होती है, जनता को धोखा देने के लायक होती है। जॉन बोल्टन ने जो कबूलनामा किया है कि हम देशों के अंदर माहौल बनाते हैं, नफ़रत फैलाते हैं, सत्ताएँ परिवर्तन करवाते हैं, ये सारा गेम वो करवाते हैं और दुनिया की जनताएँ, दुनिया के नेता, दुनिया की लीडरशिप ये सब होती है, करने देती है, चूँकि वो इन नेताओं को डराते हैं और अपनी मनमानी करवाते हैं। ये मैं पिछले प्रोग्राम में आपको बता चुका हूँ। अब हम बात कर रहे हैं दोस्तों इस बात की कि अब जो बाइडन आए हैं, बाइडन एक पहले से ही एक अरब देशों का एक संगठन है जिसमें बहरीन, सऊदी, कुवैत, कतर भी था, अब है कि नहीं पता नहीं, यूएई, ये सारा एक कोलेशन है सात आठ देशों का जो आपस में मिलकर किसी भी जिस तरफ सऊदी जाता है या कहते हैं उस तरफ ये सब लोग हो लेते हैं। अब ये कोशिश है कि जो डील ऑफ सेंचुरी ट्रंप ने साइन करवाई थी, जो डील ऑफ सेंचुरी हो चुकी है, जिसमें बाइडन ने ये कहा है इजराइल के अंदर कि हम आए हैं यहाँ पर इजराइल की सुरक्षा को पुख्ता करने के लिए और यहाँ पर उनके व्यापार, उनके कारोबार के साथ लोगों को, दूसरे देशों को जोड़कर व्यापार को विस्तार देने के लिए हम मौजूद हैं और हम सऊदी अरब भी जाएंगे। तो मतलब साफ है कि अब जो जो बाइडन इस वक्त अमेरिका में जाएंगे वो वहाँ से अपनी सुरक्षा हटा चुके हैं, थाड़ हटा चुके हैं। दुनिया का सबसे बड़ा हथियार इंपोर्टर सऊदी अरब था, आजकल है कि नहीं, कोई और हुआ कि नहीं, मगर अभी तक तो वही था, दो हज़ार बीस इक्कीस तक तो दुनिया का सबसे बड़ा हथियार इंपोर्टर सऊदी अरब था, जिसमें अमेरिका, जिसमें ब्रिटेन, इन तमाम देशों के हथियार ख़रीदता था। और थाड़, स्टिंगर्स, ये तमाम मिसाइलें इन्होंने सऊदी अरब की हिफाजत के लिए इंस्टॉल की थी। मगर दोस्तों जो बात मैं करने जा रहा हूँ वो ये है कि जो ईरान के ड्रोन, ईरान की मिसाइलें जो हौसी बागियों को दी जाती है यमन के अंदर, वो आरामको पर हमला कर देते हैं और सफल हमला हो जाता है। जिस तरह अमेरिका की मिसाइल को एस फोर हंड्रेड ने डिच कर, एस फोर हंड्रेड को डिच कर दिया और एक अटैक, सफल अटैक हो गया आ, पोस्ट पर, यूक्रेन के अंदर रशियन पोस्ट पर। उसी तरह अमेरिका की तमाम एयर डिफेंस सिस्टम की मौजूदगी के बावजूद ईरान के ये ड्रोन आरामको पर सऊदीया में अटैक करने में सफल रहे हैं, थाड़ और स्टिंगर्स को चकमा देने में सफल रहे हैं। याद रखिएगा, ये ईरान के ताकतवर ड्रोन हैं, आधुनिक ड्रोन हैं, ये महत्वपूर्ण नहीं है, मगर ये अमेरिका के एयर डिफेंस सिस्टम को नज़र में रख के बनाए गए हैं। पश्चिम के एयर डिफेंस सिस्टम, इजराइल के एयर डिफेंस सिस्टम को नज़र में रख के बनाए गए हैं। इसलिए इनको, क्योंकि रशिया को पूरी तरह से फोकस करके दिमाग में रख के, उसके हथियारों को आगे जहन में रख के, जो security air defence system, defence system जो काउंटर डिफेंस सिस्टम अमेरिका ने तैयार किए हैं, ये ठीक वैसा मूव है जैसे कोई बॉलर, आप, आपने देखा होगा क्रिकेट मैच में कि कभी-कभी ऐसा होता है कि कोई कप्तान अचानक जब हमारे ओपनिंग बॉलिंग होती है, ओपनिंग ओवर होते हैं, फास्ट बॉलर अमूमन करते हैं और अचानक कोई उसमें पहले ही या दूसरे मूव पे दो तीन ओवर फेंकने के बाद ही स्पिनर को लगा देते हैं और स्पिनर आकर विकेट गिरा देता है। तो वो जो सूरत हाल होती है, कई बार जो युद्ध की रणनीति होती है उस रणनीति में मूव बदले जाते हैं। वो अलग बात है कि कुछ लोग जो ईरान का समर्थन करते होंगे वो उसकी तारीफ़ करेंगे, कुछ अलग बुराई भी करेंगे, वो हर इन सब बातों में हम नहीं जाते। स्ट्रैटेजी को समझने की कोशिश करते हैं, क्योंकि ना हम अंध किसी का समर्थन करते हैं, ना हम कोई अंधभक्त हैं किसी के भी। जिसकी जो होती है वो हम बताने की कोशिश करते हैं ताकि हम सबको पता रहे और वो जो लोग जॉन बोल्टन के जो ऐलान है कि उनके जाल में ना फंसें, उनके ट्रेस में ना फंसें। हालांकि मैं जानता हूँ कि तुम फंसोगे, तुम्हारा बाप भी फंसेगा। तुम लोग सुधरने वाले होते तो बहुत पहले से मेरी वीविंग जो है वो कई करोड़ में होती, लाखों में नहीं होती। मगर तुम एक एक बात सच होने के बावजूद सौ दो सौ लोग मेरे व्यूवर हैं, आप लोगों को सलाम है दोस्तों, आप बने रहें, बाकी बाढ़ में जाए हमने क्या करना है। एक चीज़ आप ध्यान रखिएगा, अब जो खेल होने जा रहा है मैं उस पर बात कर लेता हूँ। दोस्तों सीधे सीधे आपको एक बात बताता हूँ कि अब सऊदी अरब अपनी अपने पत्ते खोलेगा, डबल करेगा क्रॉस, सऊदी से भी वो बात करेगा, बाइडन से भी और पुतिन के साथ भी बातचीत रहेगी। यानी थोड़ी बहुत तेल की मिकदार बढ़ाने की, क्वांटिटी बढ़ाने की, सप्लाई बढ़ाने की बात करेगा, मगर यूरोप की पूर्ति नहीं हो सकती, दुनिया के तेल की पूर्ति नहीं हो सकती, क्योंकि दो तीन साल सऊदी अरब ने बहुत बड़ा घाटा सहा है। ये उसके घाटा पूर्ति का वक्त है, वो अपने घाटा पूर्ति करेगा। इस वक्त रूस का साथ देना, रूस के तेल के साथ बात मान लेना और तेल की नीति पर चलना सऊदी अरब के हित में है, वो आसानी से इस रुख को नहीं छोड़ेगा। मगर बाइडन भी नहीं छोड़ेगा। बाइडेन इजराइल के हितों को साधने के लिए, बल्कि इजराइल से ज़्यादा सऊदी के हित हैं इस बात में कि इजराइल के साथ व्यापारिक संबंध बने, ये यूएई के व्यापारिक संबंध बने। दोस्तों मैं आपको एक बात और बताता चलूं कि जो कुछ लोग जो है वो इसमें मैं हिंदू मुस्लिम के नज़रिए से कुछ भी नहीं बोल रहा हूँ, यहूदियत के नज़रिए से कुछ भी नहीं बोल रहा हूँ। बर्रे सगीर के लोगों को थोड़ा सा बरगलाहट है, थोड़ी सी गुमराही है। आ, मैं बहुत सालों से, दस सालों से आप लोगों के साथ मेहनत करते आया हूँ कि अपने देश में अपनी सूरत हाल, अपनी भाषा शैली, अपनी चीज़ों को बदलो। वक्त बहुत दूर नहीं है, तुम्हारे हाथ में वापस आ सकता है। मगर इस बातों को मेरी आज भी कोई मानेगा ये ये आसान नहीं, मगर आपको एक जानकारी देता चलता हूँ कि भारतीय जनता पार्टी से जुड़ी एक कंपनी जो कर्नाटका की है, जो यूएई में है, जिस जिसको मतलब जिसका कोई प्रशांत करके या प्रकाश करके कोई ऑनर है, इन्वेस्टर है, यानी भारतीय जनता पार्टी के लिए वो किसी मुख्यमंत्री या मंत्री की कर्नाटक में जो है सलाहकार भी है। जो पश्चिम एशिया के देश हैं उनके हज करने का और उम्रा करने का और उनके इंतज़ाम और उनके ठहराव करने का सऊदी अरब ने कॉन्ट्रैक्ट दिया है उन लोगों को। इस पर पश्चिम में नहीं, भारत में तो नहीं, मगर दूसरे देशों में जो अरबिक देश भी हैं और दूसरे देश भी हैं, ऐसे जो थोड़ा बहुत शायद कुछ और तरीके से सोचते हैं, तो उन लोगों को शायद ऐतराज़ हो गया है इस पर और इस पर चर्चा शुरू हो चुकी है कि मोहम्मद बिन सलमान और सऊदी अरब जो है, एक तरफ ये कहा जाता है कि भारत के मुसलमानों को भारत की भारतीय जनता पार्टी से, से ख़तरा है या कुछ संगठनों से ख़तरा है, और उन्हीं संगठनों को सऊदी अरब जैसी जगह में जो है इंतज़ाम के कॉन्ट्रैक्ट दिए जाते हैं। तो ये बात चर्चा का विषय है न इसमें ईरान की एक साइट पर आप जाके इस खबर को पढ़ सकते हैं। ये मेरी खबर नहीं है, ईरान की इरना एजेंसी की खबर है, आप लोग भी पढ़ सकते हैं। इसमें मेरा निजी ना इनपुट है ना आउटपुट है, ना मैंने इसकी तस्दीक की है। मगर एक चीज़ मैं आपको यहाँ दोस्तों बताता चलता हूँ, मैंने ये बात सिर्फ आपको इसलिए बताई है कि गलत फहमी में मत रहिए, गुमराही में मत रहिए, इंसान बनिए, स्ट्रेटजी बदलिए, रणनीति बदलिए और अपने काम को फोकस करिए। जंगें खामोश रह के भी जीती जा सकती हैं। ये बात सीखने की ज़रूरत है, अच्छे लीडरशिप, अच्छे कायद की ज़रूरत है। जॉन बोल्टन का काम है, जॉन बोल्टन जैसे लोगों का काम है जो समाज में नफ़रतें पैदा करते हैं, जो नफ़रत उनका एक कारोबार है, टूल है, और देशों के रिजीम चेंज करते हैं, अपने हितों को साधते हैं, बड़ा पैसा कमाते हैं वो इस काम से। आप लोग उनकी, मुझे उनकी कमाई पे से कुछ लेना देना नहीं, आपकी जान से मेरा बहुत कुछ लेना देना है। आप अपनी जान बचाएं, अपनी चीज़ों को ठीक करें और रणनीतियों को, लीडरशिप को, भाषा को बदलें, थोड़ी सी खामोशी अख्तियार करें। बेवजह न कागज़ पे लिख के जंगें जीती जाती हैं, न सिर्फ सोच से जंगें जीती जाती हैं, न दांत निकालने से दुनिया खाई जाती है। ये अफसाने हैं। जो लोग काम करते हैं इस दुनिया के लिए वो ऐसा करते हैं जिस तरह श्रीलंका ने बात नहीं मानी तो वहाँ हालात ख़राब कर दिए गए। पाकिस्तान में जनता इस तरह का हालात नहीं बदल सकती। पाकिस्तान के अलावा कई और देश हैं जो आप समझते होंगे, उन देशों में भी जनता हालात ख़राब नहीं कर सकती। उसकी वजह आपको बताता हूँ क्या है। उसकी वजह बड़ी स्पष्ट है कि श्रीलंका में जॉन बोल्टन लोग चाहते थे कि वहाँ की सत्ता को निकाल के बाहर फेंका जाए और अपने हितों को साथ लिया जाए, तो जनता खड़ी हो गई, सत्ता को निकाला जाए और जनता को खड़ा कर लिया। उसके लिए चाहे फिर वो टेररिस्ट अटैक हुआ, नफरतें हुई, सब कुछ, वो एक लंबा प्लान होता है उन लोगों का।
पाकिस्तान में जनता इसलिए कुछ नहीं कर सकती क्योंकि पाकिस्तान का जो मशीनरी सिस्टम है, जो उनका एस्टैब्लिशमेंट है, उनके जज हैं, उनके उनकी एजेंसी है, उनके फौजी हैं, वो सब उनके बंधुआ मजदूर हैं, उनके ग़ुलाम हैं, उनसे वो लेकर सब कुछ करते हैं और वो अपनी मर्ज़ी से, यानी कि उस सत्ता को बचाने का काम अगर वो कर रहे हैं तो जनता की औकात नहीं कि उखाड़ दे, और अगर वो चाहें कि जनता इनको उखाड़ दे तो उन सब लोगों की औकात नहीं कि अपनी गद्दी पर बने रहें। ये दुनिया की हकीकत है। इस हकीकत को आप समझ लें तो ठीक, ना समझ लें तो ठीक। चूँकि अब मैं बार बार याद दिला रहा हूँ कि पिछले दस सालों से मैं तफसील से ये घटनाएं बता रहा हूँ जो आज घट रही हैं, जो जॉन बोल्टन ने आज कबूलनामा किया है, ये मैं आपको दस साल से समझा रहा हूँ कि ऐसे होता है और आज सबूत के साथ आपके सामने मौजूद है। अगले सबूत भी बहुत कुछ मुझे पता है जो मैं मेरे अपने एनालिसिस हैं वो भी होने जा रहा है, मगर अभी उसकी चर्चा करना बेकार है, तुम लोग बर्दाश्त नहीं कर पाओगे। अभी हम एक बात कर ज़रूर कर लेते हैं जो अभी होने वाली है। तो अभी हालात ये होने वाले हैं कि सऊदी अरब, इजराइल और व्यापारिक दुनिया इकट्ठी होगी, जिसमें आ, कोशिश करेंगे ईरान की घेराबंदी की, ईरान को टक्कर देने की। इस नाम पर मैं पहले भी कह चुका हूं कि शायद मोहम्मद बिन सलमान अपने आप को परमाणु संपन्न बनाने की शर्त बाइडेन के सामने रख सकते हैं और ये मैं बहुत पहले भी आर्टिकल लिख चुका हूं, मेरे पेज पर मौजूद होगा, आप देख सकते हैं। ये शर्त अमेरिका ज़ाहिरी तौर पर या खुफिया तौर पर मान सकता है, चूँकि ईरान को कंट्रोल करवाने के लिए, सऊदी और ईरान को ही भिड़ाने के लिए इजराइल के फ़ायदे में ये बात है, तो ये मूव हो सकता है और इस फ़ायदे को उठाने की बिन सलमान भी पूरी कोशिश करेगा। मगर ईरान का पक्ष कमज़ोर नहीं है। ईरान आज रशिया से जो ट्रेन चली थी, वो रशिया से चली हुई ट्रेन जो भारत अपना हमारा साजो सामान लेके आ रही है, वो ईरान पहुंच चुकी है। जहाँ बाहर के रास्ते हम अपने भारत में जो रशिया से हमारी कनेक्टिविटी है, उस कनेक्टिविटी को हमने शुरू कर दिया है। तो भारत, ईरान, आ, मेरे ख्याल से China, Afghanistan, North Korea, Russia, ये पूरी की पूरी बेल्ट एक साथ खड़ी है। ईरान कोई रसगुल्ला नहीं है कि जॉन बोल्टन, इजराइल या ये लोग चाहेंगे और वो ईरान को मुंह में रख लेंगे। अब ये बात बहुत दूर निकल चुकी है। अब सऊदी अरब भी अगर तुर्की और रशिया और इन तमाम खेल को इनके साथ लेकर आगे नहीं बढ़ाएगा तो 2023 के बाद मोहम्मद बिन सलमान जैसे लोगों का अपनी सत्ता पर बना रहना और अपने वजूद को बचाए रहना भी मुश्किल हो जाएगा। फ़िलहाल इस प्रोग्राम में इतना ही। अब इनकी मुलाकातें होने दीजिए, फिर इस पर तफसील से बातें करेंगे कि क्या खोया क्या पाया। खुदा।